जय हिंद स्टूडेंट्स, आप सभी का बहुत बहुत welcome है आपके अपने YouTube channel Sonu sir classes में। और फाइनली आज के इंतजार खत्म होने वाले हैं और आप सभी के मेहनत का जो फल है, वो जो नतीजा है वो आज दिख जाएगा। यानी कि आप सभी के रैंक कार्ड आज आ जाएंगे, आपको पता चल जाएगा कि यूपी पॉलिटेक्निक प्रवेश परीक्षा में आप कौन से स्थान पे अपना परफॉर्मेंस दे पाए, नहीं आपका परफॉर्मेंस जो है वो कौन सी स्थान पे था वो आपको आज पता चल जाएगा बच्चों, है ना। तो कैसे आप अपना रैंक कार्ड देख पाएंगे, रैंक कार्ड में क्या कुछ जानकारी होंगी, किस प्रकार से स्कोर्स दिए जाएंगे, स्कोर्स बढ़ेंगे घटेंगे, दोनों चीजें मैं बताऊंगा कैसे क्या कुछ चीजें होंगी। और इसके अलावा रैंक कार्ड से रिलेटेड और भी पूरी डिटेल आपको आज के इस वीडियो में मिलेगी। तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने सभी साथियों के साथ शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हो बच्चों तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आइए फटाफट से देखते हैं कि कैसे आप अपने रैंक कार्ड को देख पाएंगे। तो रैंक कार्ड को देखने के लिए कभी इधर उधर की किसी फालतू की वेबसाइट पे आपको जाने की जरूरत नहीं है। jeecup की ऑफिशियल वेबसाइट यानी joint entrance examination council of Uttar Pradesh की ऑफिशियल वेबसाइट है जो कि jeecup dot admissions dot N I C dot in है। इस वेबसाइट पर आना है डायरेक्टली और वेबसाइट पे आने के बाद अगर हम बात करें बच्चों तो डायरेक्ट आपको जो लॉगिन लिंक मिल जाएगा वो कैंडिडेट एक्टिविटी बोर्ड में मिल जाएगा, है ना। तो ये जो कैंडिडेट एक्टिविटी बोर्ड आपको दिख रहा है यहीं पे आपको डाउनलोड और व्यू रैंक कार्ड का ऑप्शन यानी लिंक जो है jeecup के द्वारा आपको प्रोवाइड बच्चों करा दिया जाएगा, है ना। जैसे ही आप उस लिंक पे क्लिक करेंगे आपको लॉगिन करने का ऑप्शन मिलेगा, आपको लॉगिन करना पड़ेगा। यहाँ पर एप्लीकेशन नंबर आपको अपना फिल करना पड़ेगा, अपना पासवर्ड आपको यहाँ पर फिल करना पड़ेगा। सिक्योरिटी पिन में यानी कि कैप्चा कोड बोले तो ये जो दिया हुआ है ये आपको यहाँ पे फिल कर देना है और उसके बाद साइन इन बटन पे आपको क्लिक करना होगा। साइन इन बटन पे क्लिक करने के बाद आपको ओटीपी रिसीव होगी। ओटीपी फिल करते ही आप लॉगिन डैशबोर्ड पर चले आएंगे। लॉगिन डैशबोर्ड पर जैसे ही आप आएंगे बच्चों तो डैशबोर्ड आपका कुछ इस तरीके के आपका एप्लीकेशन आप नंबर और आपका नाम शो करेगा और यहीं पर आपको ऑप्शन मिलेगा व्यू और डाउनलोड। ये रैंक कार्ड है, इसी के बगल में आपको यहाँ पर मिल जाएगा ऑप्शन व्यू और डाउनलोड रैंक कार्ड, ठीक है। ये आपको यहाँ पर ऑप्शन रैंक कार्ड के लिए मिल जाएगा। तो इस तरीके से करके आप अपने रैंक कार्ड को डाउनलोड कर लेंगे बच्चों। अब आपके रैंक कार्ड में क्या कुछ जानकारी होंगी, जैसे हमारे पास ये इस एक स्टूडेंट का रैंक कार्ड है, ठीक है। इस रैंक कार्ड को आप देख पा रहे हैं जिसमें ये बच्चे का एप्लीकेशन नंबर दिया जाएगा। एप्लीकेशन नंबर ही रोल नंबर होता है तो इसी को कॉपी कर दिया जाएगा। हो सकता है रोल नंबर इस बार ना दिया जाए क्योंकि एडमिट कार्ड में रोल नंबर का जिक्र नहीं था, ठीक है। ग्रुप कौन से ग्रुप में आपने अप्लाई किया है ये जानकारी होगी। डेट ऑफ बर्थ आपका क्या है वो आपको दिया जाएगा जानकारी। इसके अलावा आपका नाम बताया जाएगा। पेरेंट्स नेम आपको यहाँ पर आपका जो भी होगा वो शो कर देगा। कैटेगरी, सब कैटेगरी यानी कौन सी कैटेगरी से आपने भरा है, ओबीसी से भरा है तो ओबीसी दिखाएगा। और आपका सब कैटेगरी जैसे मिलिट्री पर्सन, फ्रीडम फाइटर, ये सब में से अगर चूज किया होगा तो ये आएगा, अदरवाइज एनए not applicable लिख के आएगा। अगर देखिए आपका कोई ये एनए के अलावा कुछ भी आ रहा है और आपके पास उस चीज का रिजर्वेशन नहीं है तो आप यहाँ करेक्शन करा लेंगे काउंसलिंग स्टार्ट होने से पहले। अदरवाइज काउंसलिंग में सीट अलॉट हो जाएगी बट बाद में वो सीट कैंसिल भी हो जाएगी अगर वो रिजर्वेशन सर्टिफिकेट आप नहीं दे पाएंगे तो। जेंडर आपका आएगा, स्टेट आपका लिख करके आ जाएगा। अगर कोई बच्चा उत्तर प्रदेश के बाहर का है और यहाँ पर आपका उत्तर प्रदेश शो कर रहा है अदर देन उत्तर प्रदेश की जगह पे, तो फिर प्रॉब्लम वाली बात है, है ना। उसके लिए भी मैं बताऊंगा आपको क्या करना है, तो वो भी एक प्रॉब्लम है, दिक्कत हो सकती है उससे, है ना। चलो बच्चों, ये देखिए आप सभी के रैंक इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पर कुछ इस तरीके के लिख के आ जाएंगे। और अगर आप ये देखें रैंक कार्ड 2023 के बच्चे बच्ची का है, ठीक है, और आपका ये ग्रुप यहाँ पे लिखा हुआ है। अगर एक से अधिक ग्रुप का आपने दिया है एग्जाम तो एक साथ एक ही पेज में आपका रिजल्ट आ जाएगा। ऑब्टेन्ड मार्क्स आपका जो भी होगा, जो भी मार्क्स आपने प्राप्त किया होगा वो आपका लिख करके आएगा। और नॉर्मलाइज्ड स्कोर, जैसा कि मैंने पहले भी आपको कई बारी बता रखा है कि अलग-अलग शिफ्ट में पेपर होने की वजह से पेपर एक समान रूप से नहीं हो पाता, थोड़ा बहुत 19-20 जरूर रहता है। कोई पेपर टफ होता है, कोई पेपर इजी होता है, कोई मॉडरेट होता है। पेपर के लेवल के अनुसार अगर किसी बच्चे का पेपर टफ था तो उसके नंबर बढ़ जाते हैं नॉर्मलाइज्ड स्कोर में, और किसी बच्चे का पेपर इजी था तो उसके नंबर घट जाते हैं नॉर्मलाइज्ड स्कोर में। यानी कि बोले तो नॉर्मलाइज्ड स्कोर में नंबर घटते भी हैं और नंबर बढ़ते भी हैं, दोनों ही हो सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर आपका स्कोर के बाद नॉर्मलाइज्ड स्कोर भी दिया गया है, साथ ही में आपको यहाँ पर रैंक दे दिया गया है कि बच्चे का रैंक कितना है। तो अगर आप ओपन रैंक देखेंगे तो 1,36,702 रैंक है, और यहाँ पर आपको सबसे नीचे लिख के आएगा क्वालिफाइड फॉर काउंसलिंग। अगर आप यहाँ पर क्वालिफाइड देख पा रहे होंगे अगर अपने रैंक कार्ड में, तो इसका मतलब है आप आगे काउंसलिंग बच्चों यहाँ पर कर सकते हैं। और अगर यहाँ पर क्वालिफाइड नहीं लिख के आते हैं आता है और not qualified लिख के आता है तो समझ लो कि आप काउंसलिंग के लिए एलिजिबल नहीं है, आप काउंसलिंग नहीं कर पाएंगे। बस यही यहाँ पे कट ऑफ है और यही सब कुछ है। अगर क्वालिफाइड इसने लिख दिया तो it means that कि आपके पास मौका है एक अच्छी काउंसलिंग करा करके अच्छे सरकारी कॉलेज में जाने का, और अगर not qualified है तो मतलब आप कट ऑफ के अंदर नहीं आ पाए हैं। बस इतना ही यहाँ पर यूपी पॉलिटेक्निक में कट ऑफ का लेना देना है, ठीक है। इसके अलावा बच्चों जो क्वालिफाइड नहीं भी होंगे उनको भी एक सर्टेन यहाँ पर राउंड के बाद मौका दिया जाएगा काउंसलिंग कराने के लिए। जैसे not qualified and other state candidate will be considered for counselling from fourth round, चौथे राउंड से उनको मौका दिया जाता है काउंसलिंग कराने के लिए। बाकी आपको एक शेड्यूल दी जाएगी काउंसलिंग की, जिसको आप ध्यान से देखेंगे और काउंसलिंग काउंसिल की वेबसाइट पे रेगुलरली लेटेस्ट इंफॉर्मेशन को आप देखते रहेंगे। ये जानकारी ऐसा लिख करके आज भी आपको जो है दिया जाएगा। तो बच्चों कुछ इस तरीके से आपका रैंक कार्ड होगा और इतनी कुछ जानकारी आपको रैंक कार्ड में अपने देखने के लिए मिलेगी बच्चों, है ना। तो अब देखिएगा जिन बच्चे का भी नंबर कम है, है ना, निराश हताश मत होइएगा, रैंक ज्यादा ही आएगा। और ये सच्चाई है कि भले निगेटिव मार्किंग नहीं है, लेकिन इस चीज को एक्सेप्ट करना होगा कि रैंक बिगड़ेगा अगर आपने ज्यादा गलतियां करी, आपके ज्यादा प्रश्न गलत हुए हैं तो, है ना। इस चीज को पहले से आप एक्सेप्ट करके रखिए, है ना, इसको नकार नहीं सकते आप, ठीक है। तो दुनिया चाहे कितना भी कह ले कि भैया निगेटिव मार्किंग नहीं था और इस वजह से आपको पूरा अटेम्प्ट करना चाहिए था, गलती भी हो जाती है तो आपके नंबर बढ़ जाएंगे, चाहे कुछ भी इधर उधर की कोई भी बातें हो, सब मन घड़ंत कहानियां हैं। फाइनली यही होता है कि आप जितनी ज्यादा गलती करेंगे आपकी एक्यूरेसी बिगड़ती ही है और रैंक जो है हाई ही आता है। पिछले साल से ही जो है ऑलरेडी बच्चों का यहाँ पर बात करें तो, अ, जो अगर बात करें यहाँ पे निगेटिव मार्किंग जो है वो हट चुकी थी, लेकिन फिर भी रैंक आप देख पा रहे हैं हाई जा रही थी और उसका रीजन एकमात्र है एक्यूरेसी। वो चीज जो है अंडरस्टूड है, उसमें कोई प्रॉब्लम वाली बात जो है बच्चों नहीं है। अब जैसे ही बच्चों की एडमिट कार्ड आपका एग्जैक्टली आएगा उसकी जानकारी हम आपको इसी चैनल पर दे देंगे। इसके लिए चाहिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑल पे सिलेक्ट कर लें और Telegram Group में आप सभी ज्वाइन हो जाइए, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आप सभी को दिया गया है। वहां से कभी भी कोई भी अपडेट आता है jeecup के विषय में, क्योंकि अब काउंसलिंग स्टार्ट होगी तो regularly day by day, hour by hour कुछ ना कुछ अपडेट आएंगे और उसके साथ आपको लेटेस्ट अपडेट्स के साथ हमेशा जुड़े रहना पड़ेगा, तभी आपका फाइनली एडमिशन हो पाएगा। क्योंकि यहाँ आज अपडेट आता है, कल डेट एंड हो जाती है, कल अगर आप प्रोसेस नहीं कंप्लीट कर पाए तो आपकी सीट कैंसिल हो जाएगी, आपका एडमिशन नहीं हो पाएगा बच्चों, इसलिए लापरवाही नहीं करनी है, ठीक है।
अब देखिए बच्चों, हताश या आपको निराश नहीं होना है अगर किसी का भी रैंक ज्यादा आ गया तो। हालांकि मैं सभी को शुभकामनाएं देता हूं कि आप सभी के रैंक अच्छे आए ताकि आप अच्छे सरकारी पॉलिटेक्निक में जा पाए बच्चों, ठीक है। लेकिन आप जैसा कि देख पा रहे हैं कि आप डेढ़ लाख के आसपास एक लाख चौवालीस हजार छह सौ पचासी रैंक के बावजूद भी इस बच्चे को एडमिशन मिल गया गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक गोंडा में, है ना, राउंड नंबर थ्री तक ही मिल गया है। और आपको अगर हम बात करें बच्चों, अगला एक और हम आपको अलॉटमेंट दिखाते हैं जिसमें आप देख पा रहे हैं एक लाख चौंतीस हजार सोलह रैंक पे भी राउंड नंबर तीन में ही इनको गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक बाराबंकी मिल गया है। तो ऐसे करके आप बच्चों चाहे कितनी भी हाई रैंक हो, लेकिन अगर आप अच्छी काउंसलिंग कराते हो तो हंड्रेड परसेंट आपको गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक जो है मिल जाएगा। अब आपके जो रिजल्ट है बच्चों, आप देख पा रहे हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर अपडेट है कि सत्ताईस यहाँ पर जून दो हज़ार चौबीस को अपडेट की जाएगी। अब टाइमिंग की बात करें कि सर कब तक आपके रिजल्ट आ जाएंगे, कब तक जान कब तक जो है जानकारी अपडेट कर दी जाएगी, लिंक अपडेट कर दी जाएगी वेबसाइट पे। तो देखिए बच्चों, जो टाइमिंग रहने वाली है आप सभी की रैंक कार्ड आने की, वो दोपहर बारह बजे से लेकर के शाम सात बजे तक, सात बजे के बीच में कभी भी आपका यहाँ पे आ सकता है ना। तो बारह बजे से लेकर सात बजे के बीच में कभी भी आ सकता है। जैसे ही आएगा उसकी अपडेट सबसे पहले आपको Sonu Sir Classes के यूट्यूब चैनल और टेलीग्राम ग्रुप में बच्चों देखने के लिए मिलेगा, है ना। अब सर काउंसलिंग एक्सपर्ट से कैसे बात होगी, कैसे हम लोग करवा पाएंगे काउंसलिंग? देखो बच्चों, मैंने ऑलरेडी कह रखा था भाई हमारे पास लिमिटेड सीटें हैं और स्लॉट जो है ज्यादा नहीं है, लेकिन बावजूद जो बच्चों ने पहले रजिस्ट्रेशन करवा दिया उसके बाद जो बच्चे हैं वो लगातार कॉल्स मैसेजेस कर रहे हैं और लगातार ये डिमांड कर रहे हैं सर हमारी भी रजिस्ट्रेशन कर दीजिए, है ना। तो कंटिन्यूअसली दो तीन दिनों से भी रजिस्ट्रेशन प्रोसेस को बंद कर दिया गया था, इतना ज्यादा हैवी ट्रैफिक था और लगातार बच्चों की रिक्वेस्ट आ रहे हैं कि सर प्लीज कर दीजिए। तो देखिए बच्चों, आप सभी के डिमांड की वजह से, आप सभी जो लगातार जो रिक्वेस्ट कर रहे हो, जो डिमांड कर रहे हो कि सर कर दीजिए, इस वजह से मात्र कुछ बच्चों के लिए दोबारा से रजिस्ट्रेशन स्लॉट्स ओपन कर रहे हैं हम काउंसलिंग करने के लिए। हमारे काउंसलिंग एक्सपर्ट की टीम हमारे गाइडेंस के अंदर में करेगी। पूरे पाँच छह वर्षों का काउंसलिंग का पूरा अनुभव प्रयोग किया जाएगा और हंड्रेड परसेंट जो बच्चे काउंसलिंग कराते हैं वो उनका जो है कॉलेज अलॉट कराया जाएगा। मार्क्स पचास नंबर के प्लस रहता है तो आपको कॉलेज जो है बच्चों अलॉट करवा दिया जाएगा। अब देखिए करना क्या है रजिस्ट्रेशन के लिए, आपको ये क्यूआर कोड दिख रहा है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसको स्कैन करके जो काउंसलिंग फीस है वो दो सौ पचास रुपये बच्चों काउंसलिंग फीस है, इसको पे करके और आपको इसी व्हाट्सअप नंबर पे आपको स्क्रीनशॉट लेकर के भेज देना है पेमेंट का।
और इसी Calling No पे बात करके अपना जो टोकन नंबर है बच्चों, टोकन नंबर एक ऑनलाइन आपको टोकन नंबर दिया जाएगा, जहां पर आप लिंक पे क्लिक करके आप अपना स्टेटस वगैरह सब कुछ चेक कर सकते हो। आपकी पूरी पर्सनल डिटेल्स वगैरह होगी, काउंसलिंग से related time to time updates भी आपको उन वेबसाइट्स पे देखने के लिए मिलेगा और टोकन नंबर आपको यहाँ पर एक जो है जनरेट करके दे दिया जाएगा, जहां से लगातार आप अपने जो अपडेट्स हैं वो देख पाओगे बच्चों, है ना। तो आपको बस रजिस्ट्रेशन करने के लिए, यानी कि काउंसलिंग Sonu Sir Classes की टीम द्वारा सोनू सर से कराने के लिए आपको ये 250 रुपीज की जो रजिस्ट्रेशन काउंसलिंग फीस है बच्चों, जो बच्चे इंटरेस्टेड हैं, मैं फिर से वो बोल रहा हूँ, जो बच्चे इंटरेस्टेड हैं, जो जिन्हें नहीं पता कि काउंसलिंग कैसे करनी, रिस्क नहीं लेना चाहते, 100% चाहते कि कॉलेज मिल जाए, नंबर कम आए हैं, रैंक ज्यादा आने वाली है या रैंक ज्यादा आ गई है, तो आपको करना है बच्चों। बाकी यूट्यूब पर लगातार हम अपडेट्स देते रहेंगे, जानकारी देते रहेंगे कि कैसे काउंसलिंग करनी है, क्या कुछ स्टेप्स हैं। बट मैं फिर से बता रहा हूं कि ये कॉम्प्लिकेटेड यानी जटिल प्रोसेस है, जिसमें आपको बहुत अच्छे से एनालिसिस करना होता है रैंक यानी कि ORCR का, और उसके बाद इसमें कैटेगरी वाइज, आपके रैंक वाइज, उसके बाद आपके आ, आपके मेल है, फीमेल है, जेंडर वाइज है ना, ये सारी चीजें कॉलेज वाइज, ब्रांच वाइज देखने के बा-, बाद जब सही और सटीक चॉइस फिलिंग होती है, सही काउंसलिंग होती है, अच्छी काउंसलिंग होती है, तब कॉलेज अलॉट होता है। तो हम पूरी जानकारी आपके साथ यूट्यूब पर भी शेयर करेंगे, लेकिन फिर भी जो बच्चे रिस्क नहीं लेना चाहते हैं वो यहाँ पर फी पे करके टोकन नंबर ले सकते हैं। स्क्रीनशॉट आपको इसी WhatsApp No पे भेज देना है और इसी नंबर पे आप बात भी कर सकते हैं कॉल करके। कोई भी डाउट, कोई क्वेरी हो आपको काउंसलिंग के रिगार्डिंग, तो आप इसी नंबर पे कॉल भी कर सकते हैं और इसी पे व्हाट्सएप भी कर सकते हैं बच्चों। तो आज के इस सेशन में बस इतना ही रखते हैं बच्चों। उम्मीद करते हैं कि आप सभी को रैंक कार्ड के रिगार्डिंग जो भी, अ, डाउट होगा, टाइमिंग को लेकर के कब रैंक कार्ड आ रहा है, ये डाउट क्लियर हो गया होगा। आज के सेशन में बस इतना ही रखते हैं, मिलेंगे किसी अन्य वीडियो लाइव सेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।